सब्सक्राइब कीजिए glam hub चैनल को और बेल आइकन पर दबाइए लेटेस्ट वीडियो वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hi guys, welcome to Glam Hub. आज मैं आपके लिए coconut barfi की Recipe लेके आई हूँ। ये Recipe हम फ्रेश coconut को यूज़ करके बनाने वाले हैं और ये barfi खाने में बहुत ही टेस्टी है और इसे बनाना भी बहुत ही easy है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इस Recipe को।
नारियल की barfi बनाने के लिए मैंने कढ़ाई पे एक चम्मच देसी घी लिया है। इसे हम थोड़ी देर तक मेल्ट होने के लिए छोड़ देते हैं। जब तक ये घी गर्म हो जाता है तब तक हम इसमें दो इलायची और दो तेज पत्ता हम इसमें डाल देंगे और इसे थोड़ी देर तक भून लेंगे। ये भूनने के बाद हम इसमें coconut डाल देंगे। आप यहाँ पे coconut ग्रेट करके भी डाल सकते हो या फिर इसे एक ब्लेंडर जार में लेके इसे ब्लेंड कर सकते हो। तो जो आपको आसानी हो आप वैसा कीजिए। मैंने इसको ब्लेंड कर लिया है। तो अब ये ब्लेंडेड coconut को कढ़ाई में डाल दीजिए। अब एक से दो मिनट तक coconut को अच्छे तरीके से भून लीजिए ताकि इसका जो कलर है वो थोड़ा चेंज हो जाए। इसे भूनते टाइम गैस की फ्लेम को लो पे रखें ताकि ये जल ना जाए। इसे हम दो मिनट तक अच्छे तरीके से भून लेंगे। इसके बाद इसे कवर करके पकाएंगे। कवर करके पकाने से coconut जो है वो बहुत ही सॉफ्ट बनेगा और ये जल्दी पक जाएगी, गैस की भी बचत होगी। यहाँ पे जो है आप coconut को ब्लेंड करके डालना ताकि आपके जो barfi है वो बहुत ही सॉफ्ट हो। अगर आपने ग्रेट कर लिया है तो आप थोड़ी देर तक इसे ब्लेंडर में चला लीजिए तो ये जो है वो बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। अब हम इसमें जैगरी डालेंगे। ये डेट जैगरी है, आप देख सकते हो ये देखने में थोड़ा अलग है पर इसका जो टेस्ट है ये बहुत ही बढ़िया होती है। और अभी ठंडी की सीज़न है तो अभी ये मिल जाता है। मैंने डेट जैगरी को थोड़ा सा क्रश करके इसे गर्म पानी में इसे घोल लिया है ताकि ये जो है वो बहुत ही जल्द डिसॉल्व हो जाए। अब हम इस पानी को इस coconut में डाल देंगे। आप यहाँ पे डेट जैगरी के जगह आप यहाँ पे ऑर्डिनरी जैगरी भी इस्तेमाल कर सकते हो या फिर आप शुगर पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हो। पर शुगर जो है वो हमारे हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है क्योंकि वो रिफाइन होती है और रिफाइन होने के बाद इसका जो सारे न्यूट्रिशन है वो ख़त्म हो जाती है, तो वो हमारे सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं है। अगर आपको barfi जो है वो बहुत ही कलरफुल और टेस्टी बनानी है तो आप जैगरी इस्तेमाल करना, अगर हो सके तो डेट जैगरी इस्तेमाल करना। अब हम फिर से गैस बचाने के लिए इसे थोड़ी देर तक ढक के पका लेंगे और थ्री टू फोर मिनट्स के बाद हम ढक्कन हटा के इसे थोड़ा चेक कर लेंगे। आप देख ही सकते हो इसका कलर जो है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है और देखने में भी ये बहुत ही खूबसूरत लग रहा है और ये काफ़ी सॉफ्ट भी हो चुका है। ढक के पकाने का यही अच्छा रीज़न होता है कि ये जो है barfi जो है हमारा वो काफ़ी सॉफ्ट बनता है। अब हम इसमें मिल्क ऐड करेंगे। आप यहाँ पे मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हो या फिर आप इसमें खोया भी ऐड कर सकते हो या फिर आप इसमें कॉन्डेंस मिल्क भी ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पे मिल्क पाउडर को थोड़ा सा पानी में घोल के इसे डाला है और इससे जो है टेस्ट जो है वो बहुत ही बढ़िया होती है। मिल्क पाउडर डालने से जो है वो थोड़ा लम्स बन जाता है तो वो थोड़ा मिलाने में थोड़ी दिक्कत होती है, तो इसलिए मैंने इसको थोड़ा पानी में घोल के डाला है। अब हम इसे फिर से अच्छे तरीके से पका लेंगे। फाइव टू सिक्स मिनट तक अच्छे तरीके से भुनने के बाद हमारा barfi का जो मिक्सचर है वो बिल्कुल तैयार हो चुका है। आप देख ही सकते हो इसके कंसिस्टेंसी जो है वो बिल्कुल बाइंडिंग बन चुका है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इस बीच हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखना है और इसे बिल्कुल भी कवर नहीं करना है। अगर हम कवर करेंगे तो इसके अंदर पानी रहेगा और हम इसे ज़्यादा दिन तक प्रिजर्व नहीं कर पाएंगे। अगर आपको barfi को दो से तीन दिन तक रखना है तो इस बीच आपको बिल्कुल भी पानी नहीं डालना है और बिल्कुल भी कवर करके नहीं पकाना है। अब हम इस barfi मिक्सचर को थाली में ट्रांसफ़र कर लेंगे, पर इससे पहले हमें थाली में थोड़ा सा घी लगाना होगा और इसे अच्छे तरीके से ग्रीस करना होगा ताकि barfi जो है वो बिल्कुल आसानी से निकल पाए। अच्छे तरीके से ग्रीस करने के बाद हम इसमें barfi के मिक्सचर डाल देंगे और barfi के मिक्सचर में जो हमने तेज पत्ता और इलायची डाला है वो भी हम निकाल लेंगे। अब एक नाइफ की मदद से इसे बिल्कुल हम स्क्वायर में ऐसे डिज़ाइन कर लेंगे और इसके बाद इसे हम काट लेंगे, क्योंकि ठंडा होने के बाद हम इसे काट नहीं पाएंगे और वो टूट जाएगा। अच्छे तरीके से काटने के बाद, पीसेस करने के बाद हम इसे चेरी से डेकोर कर देंगे। आप देख ही सकते हो ये देखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। घर में हम जब भी नई मिठाई बनाते हैं तो पहला भोग हम भगवान जी को चढ़ाते हैं, उसके बाद हम घर में सब खाते हैं। तो आप भी इस फ्रेश coconut barfi को बनाइए और खाइए। ये खाने में जितना टेस्टी है उतना ही ज़्यादा हेल्दी है और आपके घर वालों को भी ये मिठाई बहुत ही पसंद आएगी।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। इस वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप में भी शेयर कर सकते हो। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन को हिट कीजिए मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। And finally thanks for watching.
Glam hub channel को सब्सक्राइब करने के लिए इस राउंड इमेज पर क्लिक कीजिए और मेरे और भी डिफरेंट एंड यूनिक वीडियोस को देखने के लिए इन वीडियोस पर क्लिक कीजिए, आप वीडियोस तक पहुंच जाएंगे।
और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे वीडियोस को लाइक्स एंड शेयर ज़रूर कीजिए।